नमस्कार दोस्तों सुआगत है आपका हमारे चैनल अक्षरा टिप्स में फ्रेंड्स आयुर्वेद में सुआगे का उपयोग हमारे इसकीन, हमारी हैल्थ, हमारी बोड़ी के लिए किया जाता है दोस्तों क्या आप जानते हैं सुहागा हमारी सेहत के लिए और हमारी स्केन के लिए कितना फायदेमन होता है आविर वेद में सुहागे को टंकर भसमे के रूप में जानते हैं और इंगलिस में इसे बोरक्स कहते हैं लेकिन सुहागे को बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए आप किसी भी पंसारी की दुकान पे जाके अगर सुहागे को मांगोगे तो वो आसाने से मिल जाएगा सुहागे की प्रकरती गर्म होती है जब भी आप इसे इस्तेमाल करें इससे पहले इसको सुद्ध खर लेना चाहिए इसके लिए सुहागे को गरम तवे पर गरम करें जब यह पानी बन जाए तब इसको ठंडा करके बारेक चूरन बना ले क्योंकि आपने इसको अक्सर सुनार के दुकानों में देखा होगा ये धातु को चमगाने की काम आता है तो चलिए देखते हैं सुहागे का उप्योग घरेलू नुसकों में 20 ग्राम सुहागा 10 ग्राम कपूर को 50 मिली लिटर उबले पानी में मिलाकर बाल धूने से बाल मुलायम और काले हो जाते हैं 50 ग्राम सुहागे को 10 ग्राम कच्छे सुहागे और 200 मिली लिटर पानी में डालकर उबाले इसको ठंडा होने पर बालो को धो ले तो बाल मजबूर बनते हैं अगर आपके बाल गिरते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है 20 ग्राम सुहागा 20 ग्राम कपूर को बारिक पीस कर पाने में मिलाकर अपने बाल दोएं इस पानी से बाल दोने से आपकी बालों का गिरना कम हो जाएगा बुने हुए सुहागे को नारियल या जेतुन के तेल में मिलाकर अपनी तोचा पर लगाने से चमडी के जितने भी रोग होते हैं जैसे दाद, खाज, खुजली या धूप की ऐलर्जी तो उससे आपको आराम मिलेगा सुहागे को नीम के पत्तों का पाउडर मिलाकर पेश्ट तयार करें और इसे अपने सीर्थ पर लगाएं ये बालों से डेंडर्फ को दूर करेगा एक चमच पिसा हुआ सुहागा एक बाल्टी पानी में मिलाकर नहने से अधिक पसीना आना और सरीर की दुर्गंदाना बंद हो जाती है अगर आपके सीर्थ में डेंडर्फ है तो 50 ग्रम सुहागी को तव्य पर भून कर पिस एक चमच नारेल तेल और एक चमच दही को मिलाकर सीर्थ में लगाएं और आधे घंटे बाद अपने सीर्थ को धोलें इससे अगर आपको डेंडर्फ की समश्या है तो वो जड़ से ख भूलकर उसमें कपड़ा भी होकर घाव पर भांदने से खून रुख जाता है 10 ग्राम सुहागा 200 मिली लिटर पाने में मिलाकर घाव को धोने से घाव जल्दी ही ठीक हो जाता है जाईया 25 ग्राम चमेली के तेल या बादाम रोगन में 1 ग्राम पिसा हुआ सुहागा मिलाकर चहरे पर लगाएं चहरे की जाईया काले दाग पिंपल दूर होंगे नाखूनों का रोग नाखूनों की खुजली वे सडन में सुहागा भूनी हुई फिट करी गंदक वे चीनी बराबर मातरा में लेकर सभी को अच्छी तरह से मिलाएं और इसे सफेद वेसलीन में मिलाकर पेस्ट तयार करें यह पेस्ट दो से तीन बार नाखूनों में लगाएं तो आपके नाखूनों के जितने भी रोग हैं उन समय आपको फायदा मिलेगा फ्रेंड्स पांसो मिली ग्राम से अधिक सुहागे का सेवन नहीं करना चाहिए और जब भी आप इसे खाने के रूप म सेवन करना चाहें तो पहले किसी डोक्टर की सला ले लेनी चाहिए तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू